तो फ्रेंड्स, अगर आपका भी एंजल वन यानी कि एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट है जिसका हाल ही में नाम एंजल वन हो गया है, तो आपका उसमें अकाउंट है और आप उसे परमानेंटली क्लोज करना चाहते हैं, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे एंजल वन के अकाउंट को परमानेंटली जो है क्लोज करवा सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, मैं आ गया हूँ मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर और एंजल वन का डीमैट अकाउंट क्लोज करवाने से पहले आपको ये बात खास ध्यान में रखनी है कि आपका जो पोर्टफोलियो है वहाँ पे जो है कुछ भी होल्डिंग्स नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, आपके पोर्टफोलियो में जो है कुछ भी होल्डिंग्स नहीं होना चाहिए और आपका जो फंड है उसका जो बैलेंस है वो माइनस में नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बैलेंस है वो माइनस में नहीं होना चाहिए। ओके, तो दोस्तों ये बात जो है आपको खास ध्यान में रखना है। उसके बाद का जो प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको जो है एक मेल करना है, तो यहाँ पे मैं जो है अपना जीमेल आईडी ओपन करूँगा। तो यहाँ से मैं अपना जीमेल ओपन कर लूँगा। उसके बाद जो है यहाँ पे मेल कंपोज करूँगा और यहाँ पे हमें मेल किसे करना है, तो यहाँ पे जो टू लिखा है वहाँ पे आपको जो है मेल आईडी डालना है support at the rate angel broking dot com. Okay, तो मैं यहाँ पे जो है मेल आईडी डाल देता हूँ support at the rate angel broking dot com. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे लिखा आ गया है, तो वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है नीचे आपको सब्जेक्ट में लिखना है I want to close my account. Okay, तो यहाँ पे हम लिख देंगे I want to close my account. Okay, उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नीचे कंपोज ईमेल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे क्या लिखना है उसका फॉर्मेट मैं यहाँ पे आपको जो है दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख के रखा है कि I want to close my account. उसके बाद आपको जो है यहाँ पे नीचे अपना क्लाइंट आईडी लिखना है जो कि आपको पता होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जीमेल आईडी भी मेंशन कर देना है और नीचे रीज़न भी लिखना है कि रीज़न फॉर अकाउंट क्लोजिंग। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने नीचे जो है रीज़न भी लिखा है, due to insufficient fund I can't invest, that's why I want to close my account. इतना यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आई कांट इन्वेस्ट। ओके, उसके बाद जो है इतना लिखने के बाद आपको जो है यहाँ पे आ, मेल सेंड कर देना है। तो मैं यहाँ से ऊपर से जो है इस मेल को सेंड कर दूंगा। तो यहाँ पे जो है मेरा मेल जो है सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। तो यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं और मैं आपको डेट भी बता देता हूँ। टाइम हुआ है नौ बज के छब्बीस मिनट रात के, और ये जो है तेरह नवंबर को मैं कर रहा हूँ, यानी कि जो है तेरह तारीख को रात को जो है मैं नौ बज के छब्बीस मिनट को ये मेल कर रहा हूँ। ओके।
तो मैंने जैसे ही वो मेल सेंड किया तो मुझे जो है सामने से नौ छब्बीस को ही सामने से जो है ऑटो रिस्पॉन्ड का एक मेल आया है एंजल सपोर्ट की तरफ से। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मेल मैं आपको जो है ओपन करके दिखा देता हूँ जो कि ऑटो रिस्पॉन्ड है। तो यहाँ पे जो है लिखा है, हमारा टिकट आईडी लिखा है, हमने जो टिकट रेस किया है रिक्वेस्ट, तो यहाँ पे सब लिखा है कि दो दिन के अंदर अंदर जो है यहाँ से आपको रिप्लाई मिल जाएगा, ऐसा इस मेल में लिखा है। और आपका जो भी प्रॉब्लम है वो दो दिन के अंदर अंदर जो है हम यहाँ से रिप्लाई करके सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। ये जो है मेल आपको तुरंत ही आ जाएगा क्योंकि ये ऑटो रिस्पॉन्ड मेल है। तो मुझे उसी दिन जो है बारह बज के सत्ताईस मिनट को रात को एक मेल रिसीव हुआ है, लेकिन मैं जो है सुबह को ये पढ़ रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच बज के जो है इकतीस मिनट का टाइम हुआ है, लेकिन मुझे जो है ये रात को ही रिसीव हो चुका था। और मैंने जो मेल किया था I want to close my account, उसी पे उन लोगों ने रिप्लाई दिया है और ये ऑटो रिस्पॉन्ड नहीं है, यहाँ पे किसी ने रिप्लाई दिया है, विनोद मोरे करके है स्टाफ मेंबर, उसने जो है यहाँ पे रिप्लाई दिया है, dear mister Parmar Vipul, greetings of the day, this is with reference to your below mention mail. Okay, यहाँ पे सारा कुछ लिखा है कि आपका जो अकाउंट है वो परमानेंट जो है सिक्स वर्किंग डे में जो है क्लोज़ हो जाएगा। तो इन लोग ने लिखा है कि छः दिन के अंदर अंदर आपका जो अकाउंट है वो क्लोज़ हो, हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है आ, अच्छा ये लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। यहाँ पे आपको जो है बाकी सारे जो डीमैट अकाउंट है उसका प्रोसेस काफ़ी लेंदी है, लेकिन ये जो है मुझे काफ़ी ईजी लगा। तो मुझे जो है तुरंत यहाँ पे जो है सिक्स दिन के बाद, मैंने तेरह तारीख को ये मेल पढ़ा था, लेकिन छः दिन के बाद यानी कि उन्नीस नवंबर को जो है यहाँ पर क्लाइंट क्लोजर रिक्वेस्ट रिसीव का एक मेल आया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मैंने उस पर क्लिक किया तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं, आपको जो है दिखेगा नहीं, मैं यहाँ पे जो है थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं last chance to stop account closure, उसका एक मेल आया है, डियर परमार विपुल, अड़तालीस घंटे के अंदर जो है आपका अकाउंट जो है क्लोज़ हो जाएगा। ये लास्ट चांस है कि आप अपने अकाउंट को जो है बचा सकते हो क्लोज़ होने से। लेकिन जो है मैं यहाँ पर कोई भी रिस्पॉन्ड नहीं किया क्योंकि मुझे जो है यहाँ पे ये अकाउंट क्लोज़ करवाना ही है फोर्टी एट आवर में। ओके, तो इन लोगों ने जो है तेरह तारीख को ये मेल किया था कि छः दिन के अंदर अंदर जो है आपको एक मेल आ जाएगा। ओके, अकाउंट क्लोज़र का। तो यहाँ पे जो है कंप्लीट सिक्स दिन के बाद यानी कि उन्नीस तारीख को मुझे ये मेल आया है कि फोर्टी एट आवर के अंदर जो है आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा। यानी कि अभी जो है उन्नीस तारीख हुआ है, तो ये जो है इक्कीस तारीख को जो है मेरा अकाउंट क्लोज़ हो जाना चाहिए और ऐसा ही हुआ। इक्कीस तारीख को जो है मुझे सुबह सुबह में ये मेल आ चुका था। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, इक्कीस तारीख को ही सुबह सुबह मैंने ये मेल पढ़ा था छः या साढ़े छः बजे। यहाँ पे आप देख सकते हैं सुबह के नौ बज के ग्यारह बजे है, लेकिन मुझे जो है सुबह के साढ़े पाँच या छः बजे ये मेल आ चुका है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं छः बज के इक्यावन मिनट को, सॉरी छः बज के इक्यावन मिनट को मुझे मेल आ चुका है सर्विस की तरफ से। तो दोस्तों ये जो मेल है ये काफ़ी अहम है। दोस्तों ये मेल जो है आपको सी डी एस एल की तरफ से आता है। अगर ये मेल आता है तो ही आपको समझना है कि आपका डीमैट अकाउंट है वो क्लोज़ हुआ है, नहीं तो क्लोज़ नहीं हुआ है। यहाँ पे आपका नाम लिखा होगा, आपका डीमैट अकाउंट का पूरा नंबर लिखा होगा और यहाँ पे लिखा होगा modified detailed account status, old value लिखा होगा टू बी क्लोज, क्लोज करना है, और न्यू वैल्यू यानी कि अभी का जो वैल्यू है वो क्लोज दिखाना चाहिए, तो ही आपका जो अकाउंट है वो क्लोज गिनाएगा। और ये जो मेल है वो आपको सी डी एस एल की तरफ से आएगा, services at the rate C D S L, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे लिखा होगा एंजल ब्रोकिंग जो है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट होगा, ओके। लेकिन ये मेल जो है सी डी एस एल की तरफ से आया होगा, आप अभी भी ध्यान से सुनिए। और न्यू वैल्यू जो है क्लोज लिखा आएगा और इसका मेल आईडी होगा services at the rate C D S L India, okay. ऐसा मेल आईडी होगा, वहाँ से आपको ये मेल आता है तो ही आपको ये समझना है कि आपका जो अकाउंट है वो क्लोज हो चुका है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए। और हमारे नए दोस्तों को रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करते जाइए ताकि हम ऐसा ही कुछ नया सिखाए तो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाए।